सब्सक्राइब कीजिए tech guru support चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Dosto ish video में मैं आपको बताने वाला हूं कि Enrollment id की मदद से अपना Aadhar Card Kaise Download Kare. तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपना Aadhar Card Download करना चाहते हैं और आपके पास Enrollment id है तो आपको सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है UIDAI। जैसे आप ये सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहला एक वेबसाइट मिलेगा, तो आपको इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब अगर आप अपना Aadhar Card Download करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गेट आधार, और यहीं पर नीचे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा Download आधार। तो आपको यहाँ Download आधार पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Download आधार, तो आपको फिर से इस पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर Aadhar Card Download करने के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलता है। एक है आधार नंबर, दूसरा Enrollment id और तीसरा है वर्चुअल आईडी। तो अगर आपके पास आधार नंबर है तो यहाँ पर आधार नंबर डालकर आप अपना Aadhar Card Download कर सकते हैं। अगर आपके पास Enrollment id है तो यहाँ पर Enrollment id आपको एंटर कर देना है। तो अगर आपने नया नया आधार के लिए अप्लाई किया है तो आपको वहाँ से एक रसीद मिला होगा। उस रसीद में आपको मिलेगा आपका 28 अंक का Enrollment id. अगर आपको आपकी Enrollment id नहीं मिल रही है तो ध्यान से आप लोग स्क्रीन पर देखिए, मैं आपको बता देता हूं कि आपको Enrollment id कैसे मिलेगी। तो आपके रसीद में 14 अंक का एक Enrollment id या फिर आवेदन संख्या लिखा होगा, तो आपको उस 14 अंक को पहले वहां पर लिख लेना है। उसके बाद आपके रसीद में ही कुछ डेट लिखा होगा, उस डेट को आपको लिखना है उल्टा। पहले आपको साल लिखना है, फिर महीना, फिर उसके बाद दिन। उसके बाद वहाँ पर आपको कुछ टाइम देखने को मिलेगा, तो उस टाइम को भी आपको वहाँ पर लिख देना है। और टाइम में आपको पहले घंटा लिखना है, फिर मिनट, उसके बाद सेकंड। उसके बाद आपका Enrollment id बनकर तैयार हो जाएगा। और इस बीच आपको कोई भी स्पेशल कैरेक्टर का इस्तेमाल नहीं करना है, ना ही आपको कोई गैप देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं Enrollment id एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, पहले मैंने अपना Enrollment Number लिख दिया है 14 अंक का। उसके बाद यहाँ पर मैंने डेट लिख दिया है, उसके बाद यहाँ पर टाइम लिख दिया है। अब ये Enrollment id बन गई। उसके बाद आपको यहाँ पर कैप्चा मिलेगा, तो नीचे आप लोग कैप्चा एंटर कर दीजिए। अगर आपको कैप्चा नहीं समझ में आ रहा है तो यहाँ पर एक बार इसको रिफ्रेश भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं कैप्चा भी एंटर कर देता हूँ।
कैप्चा एंटर करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ओटीपी। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पर आपको एक ओटीपी मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर मैं सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देता हूँ। तो ओटीपी आ चुका है। तो चलिए मैं यहाँ पर ओटीपी भी एंटर कर देता हूँ। नीचे आपको एंटर ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको ओटीपी एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई एंड डाउनलोड, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से कॉन्ग्रेचुलेसन का एक मैसेज आ जाएगा और यहाँ पर ये बता रहा है कि आपका जो आधार कार्ड है वो पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हुआ है और उसमें पासवर्ड लगा हुआ है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो पासवर्ड है वो यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा है कि आपके आधार कार्ड में जो भी आपका नाम है उसका चार अक्षर आपको लिखना है और आपके जन्म तिथि का जो साल है वो आपको लिखना है, वही आपका पासवर्ड है। तो चलिए मैं आपको पीडीएफ ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये देखिए पीडीएफ डाउनलोड हो चुका है, इस पर क्लिक करना है और देखिए पासवर्ड में आपके आधार कार्ड पर जो भी नाम है उसका चार अक्षर कैपिटल लेटर में, पहला चार अक्षर, ओके। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। उसके बाद जन्म तिथि का साल जो रजिस्टर है आपके आधार कार्ड में वही जन्म तिथि, ओके। तो यहाँ जन्म तिथि का साल मैं 1975 डाल देता हूँ। अब यहाँ पर ओपन पर क्लिक करना है और ये पीडीएफ ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप Enrollment ID की मदद से अपना Aadhar Card Download कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।